मानफ्ता के खिलाफ हमने सबसे बुरा अपराद ये किया है कि हमने लोगों के दिमाग में स्वर्ग का विचार डाल दिया अगले पांच साल इस देश को कुछ सीमाओं से उपर उठाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है आईए हम सब मिलकर इसे एक सचाई बनाते हैं मतलब मैं 83 का हूँ मुझे महसूस नहीं होता कि मैं बुड़ा हूँ मेरा मतलब मेरे पास बहुत उर्जा है मेहनत करना, जिम जाना, खुब गुमना मरना ठीक है, मगर बुड़ा होना जरूरी नहीं है मगर क्या आप मरने से डरते हैं? क्या आप मरने से डरते हैं? बिल्कुल नहीं, क्यों? बिल्कुल भी नहीं मैंने एक पून्ट जीवन जिया है मैं हर दिन को ऐसे जीता हूँ, मानो यही आखरी दिन है तो मुझे कोई परिशानी नहीं क्या आप अच्छी नीन सोते हैं? ओ हाँ देखे, पच्छीस साल तक मैंने सर्फ ढ़ाई से तीन गंटे नीन से काम चला है रात में? हाँ रात में? इन दिनों मैं आलसी हो रहा हूँ, मैं औस सतन साड़े चार गंटे सोता हूँ आप जानते हैं मेरी पत्नी और मैं नौ गंटे सोते हैं इसका मतलब है कि आप आदे जीवन सोते रहेंगे अगर मैं धाई गंटे सोया होता, तो मैं अभी ऐसे बैटा होता नहीं है, शरीर को नीन्द की नहीं, उसे आराम की जरुरत होती है अगर आप जानते हैं कि खुद को आराम में कैसे रखना है, तो नीन्द की मात्रा कम हो जाएगी ये एक अच्छा पॉइंट है जब हम कोई काम करते हैं, तो उसमें सफल होना चाहते हैं, कोई संदे नहीं पर आज सभी कामयाब लोगों को देखे, वो संदेश फैला रहे हैं, सफलता दुख है, सफलता कश्ट है, अगर आप ये संदेश फैलाएंगे, तो अगली पीडी सफलता नहीं चाहेगी शायद उनके मन में ये शब्द नहीं हो, मगर वो सफलता नहीं चाहेंगे, क्योंकि वो आपकी सफलता देख रहे हैं और वो आपकी तरह नहीं होना चाहते उन्हें लगता है कि वो गांजा पीकर बहतर है, और वो हैं ये सच है तो आपके सफल होने के लिए सबसे महत्वपून चीज है शरीर की सुखधता, मन की सुखधता, भावनाओं की सुखधता और आपकी जीवन उर्जा की सुखधता हम अपने जीवन को बहुत हास्यास पद रूप से जटल बना लेते हैं यही दुनिया की रीथ है बहुत ज्यादा जैसा कुछ नहीं होता इंसान बहुत कुछ कर सकता है ज्यादतर इंसानों की समस्या ये है कि उनका मन ही उनके खिलाफ है जब आपकी समझदारी आपके खिलाफ हो जाए तो आप खत्म देखिए आप इसे तनाव कह सकते हैं आप इसे दुख, पागलपन, जो चाहिए कह सकते हैं मुख्य रूप से ये आपकी समझदारी का आपके खिलाफ होना है क्या कोई और वज़ा है? चेतना कोई अजीब चीज नहीं है जो कहीं और घटित हो रही है आप जीवित हैं और जानते हैं कि आप जीवित हैं क्योंकि आप चेतन हैं अगर आप अचेतन हो तो आप ये भी नहीं जानेंगे कि आप जीवित हैं, मर गए हैं न? आप ये भी नहीं जानेंगे कि आपका अस्तित्व है या नहीं तो आप चेतन है, सवाल सिर्फ ये है कि कितने चेतन? तो चलिए, अभी हम चेतनता को रोश्नी के रूप में देखते हैं. मान लेते हैं, इस हॉल में सिर्फ एक लाइट है, और उसकी रोश्नी कम करते हैं, तो वो सिर्फ ये दो लोग दिखाईगी. बाकी मुझे नहीं दिख रहे हैं, मैं क्या सोचूँगा? उसकी रोश्नी पूरी बढ़ा दी, अब मैं हर चीज और व्यक्ति को पूरा देख पाऊँगा. चेतनता बस यही है, हर कोई चेतन है. सवाल बस यह है कि कितने चेतन, हर कोई जगा हुए हैं, मगर सवाल सिर्फ यह है कि आप अभी कितने जगे हुए हैं. इसलिए यह शब्द है. भारत में हम हमेशा से जागरिती शब्द इस्तिमाल करते हैं. क्या मैं जगा हुआ नहीं हूँ? मैं जगा हुआ हूँ. मगर आप इससे अधिक जागरित हो सकते हैं, जितने आप अभी हैं. आगे आप और अधिक जागरित हो सकते हैं किसी बिंदू पर अगर आप पूरे जागरित हो जाते हैं तो सारी सृष्टी आपके बोध में आ जाती है मानपता के खिलाफ हमने सबसे बुरा अपराद ये किया है कि हमने लोगों के दिमाग में स्वर्क का विचार डाल दिया हमने उनसे कहा कि रहने के लिए इससे अच्छी एक जगा है यहां आप मनमाने तरीके से रह सकते हैं एक दूसरे के साथ बेवकूफी कर सकते हैं कहीं और सब कुछ शांदार होगा इस एक विचार ने हमें अपने आसपास की हर चीज के प्रती बहुत बुरा और असमवेदन शील बना दिया है ये विचार कि अगर आप यहां अच्छा खाना नहीं खा पा रहे हैं कोई बात नहीं, वहां वो शांदार होगा आज आपको शाराब नहीं मिली, कोई बात नहीं वहां वाइन की नदिया बहती हैं जो भी छोटे-छोटे सुख आप चाहते हैं, चिंता मत कीजिए वहां दरजनों कन्याएं आपका इंतजार कर रही हैं जो भी, बक्वास मैं कह रहा हूँ, बस ये विचार कि यही जगा है जहां सबसे उंचे स्थर पर जीने के लिए आपको सब बहतरीन करना होगा रहने के लिए इससे उंची कोई जगा नहीं है ये सब के अंदर समा जाना चाहिए अगर हम बहुत अच्छे तरीके से जीना चाहते हैं, तो यही वो जगा है मैं आपसे पूछता हूँ क्या आपके पास कोई सुबूत है कि आप पहले से स्वर्ग में नहीं है और उसे खराब नहीं कर रहें कि आपके अच्छता है जीत में विनम्र रहना और हार में गरिमा बनाए रखना ये महान लोगों की पहचान है एक महान राष्टर बनाने के लिए महान लोगों की जरूरत होती है इस समय जब चुनाव के नतीजे आ चुके है और लोगों ने अपनी इच्छा जाहिर कर दी है हम सभी को चाहे वो लोग जो जीते हैं या वो जो हारे हैं हमें ये याद रखना चाहिए कि हम बस ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि भारत की सेवा कौन ज्यादा अच्छे से कर सकता है इसका संबंद देश की और देश के लोगों की सेवा करने से है कि हुआ है